उड्या खाली ये, खाली ये.
हे बघ, लेडीज आहे, सोडून दे मला, मी तुला काही बोलत नाही.
फोटो का घेतला मग?
मी लेडीज आहे म्हणून जाऊ दे बोलतोय.
फोटो का घेतला? फोटो का घेतला माझ्या गाडीचा?
मुंबई के वाशी से जोमैटो में काम करने वाली एक महिला कर्मचारी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। आरोप है कि वाशी सेक्टर सत्रह के पाम बीच रोड पर जोमैटो की डिलीवरी Girl प्रियंका ने नो पार्किंग में गाड़ी लगाई थी। इस दौरान ट्रैफिक पुलिस के साथ प्रियंका का विवाद हुआ और बात गाली गलौज तक जा पहुंची।
बरोबर आहे.
वीडियो में आप साफ सुन और देख सकते हैं कि प्रियंका मोगरे ट्रैफिक पुलिस Constable को गाली और धमकी देते नजर आ रही है। प्रियंका ने जोमैटो कंपनी की टी शर्ट पहन रखी है, साथ ही पीठ पर बैग भी टांगे रखा है।
उड्या खाली ये, खाली ये.
हे बघ, लेडीज आहे, सोडून दे मला, मी तुला काही बोलत नाही.
फोटो का घेतला मग?
मी लेडीज आहे म्हणून जाऊ दे बोलतोय.
फोटो का घेतला? फोटो का घेतला माझ्या गाडीचा? जा. बरोबर आहे. मी गाडीशी उभी तर माझा फोटो कशाला काढायचा? चोर माणसं झाली. अरे क्या छोड़ो, भड़वा साला खिलाड़ी होती का? खड़ी रही ना गाड़ी के पास. हाँ, फोन आहे ना तुझ्या आईच्या गाडी झाली ना तुझ्या पण.
ए ओय, सोड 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 सोड
मोबाईल दे, मोबाईल दे,
हो, त्यांच्याशी बोला, त्यांच्याशी बोला
पकड.
मोबाईल दे.
मॅडम, मॅडम त्यांच्याशी बोला, जेबात टाक फोन.
शिव्या देऊ नको एवढं सांगून ठेवतोय.
मोबाईल दे. नको रे.
Constable के साथ बदतमीजी करने और गाली देने का वीडियो वायरल होने के बाद प्रियंका पर कार्रवाई की गई है। पुलिस ने आरोपी प्रियंका को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि प्रियंका नवी मुंबई के सानपाड़ा में रहती है। जानकारी के मुताबिक टोइंग वैन जब अवैध पार्किंग में खड़ी गाड़ियों को उठाने गई तो उस वक्त प्रियंका मोगरे की भी गाड़ी वहीं
खाली ये, खाली ये.
सोडून दे मला, मी तुला काही
खड़ी थी।
फोटो का घेतला मग?
बोलत नाही. मी लेडीज आहे म्हणून जाऊ दे बोलतोय.
जब ट्रैफिक पुलिस ई चालान के लिए फोटो खींचने लगी तो प्रियंका ने गाली देना शुरू कर दिया।
हा, फोन आहे ना तुझ्या आईच्या गाडी झाली ना तुझ्या पण.
ए ओय, सोड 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 सोड
मोबाईल दे, मोबाईल दे,
हो, त्यांच्याशी बोला, त्यांच्याशी बोला मॅडम, मॅडम त्यांच्याशी बोला, जेबात टाक फोन.
मोबाईल दे.
शिव्या देऊ नको एवढं सांगून ठेवतोय.
मोबाईल दे. नको रे.
पुलिस ने जोमैटो डिलीवरी Girl के खिलाफ सेक्शन तीन सौ तिरपन, तीन सौ तिरानवे, दो सौ चौरानवे, पाँच सौ छह और पाँच सौ चार के तहत मामला दर्ज किया है। Bureau report, Republic Hindi.